जब भी मुझे चाय पीने की तलब लगती है ना, तो यार मैं चाय की जगह ग्रीन टी पीता हूं, क्योंकि लोग कहते हैं ग्रीन टी हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है। और यार जान है तो जहान है। जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं ना, तो यार एक बार आप अपने फोन की बैटरी पे नजर डालिए, और बैटरी पे नजर डालने के बाद आपके दिमाग में क्या बात आ रही होगी। कुछ लोग ये कह रहे होंगे कि यार इनकी जो फोन की बैटरी है ये बहुत देर तक नहीं चलती है। कुछ लोग अपनी बैटरी से बहुत ज्यादा परेशान हो गए होंगे। कुछ लोग के फोन की बैटरी चार्ज नहीं होगी, और बहुत सारे लोग कह रहे होंगे कि यार हाँ मेरी बैटरी ठीक ठाक चल रही है। जो लोग परेशान हैं वो क्यों परेशान हैं? जो लोग अभी परेशान नहीं हैं क्या वो आगे परेशान हो सकते हैं? क्या आप अपने फ़ोन की बैटरी को सही से चार्ज करते हैं? आप अपने फ़ोन की बैटरी का जो बैकअप है वो कैसे बढ़ा सकते हैं? आज हम इसके बारे में चर्चा करने वाले हैं। और यार मेरे चैनल पे अब ज्ञान की भी बातें होंगी, तो कृपया करके आप सपोर्ट बनाए रखिए। हर एक वीक आपको बहुत सारी चीजें पता चलेगी। जब भी आप अपना फोन चार्ज करें ना, सबसे पहले आपको इस बात का पक्का वाला ध्यान रखना है, भाई ओरिजिनल चार्जर होना चाहिए, ओरिजिनल केबल होनी चाहिए, क्योंकि जो ओरिजिनल चार्जर है ना उसका जो आउटपुट होता है वो फोन के हिसाब से होता है। और यदि आपके पास ओरिजिनल चार्जर नहीं है तो कृपया करके जो ऑथराइज्ड डीलर है, ऑथराइज्ड स्टोर है, वहां से जाकर आप ओरिजिनल चार्जर और साथ में केबल जरूर बाय करें, क्योंकि थर्ड पार्टी जो चार्जर होते हैं ना, जो आपको फर्जी में 100, 200, 500 के मिल जाते हैं, वो आपकी बैटरी को बहुत ज्यादा हार्म कर सकते हैं। मतलब आपकी जो फोन की बैटरी होगी ना, वो यार कहीं ना कहीं गड़बड़ हो सकती है। बहुत सारे लोग मैंने ये देखा है यार, अपने फोन की जो बैटरी है ना वो पावर बैंक से चार्ज करते हैं। हाँ, पावर बैंक रखना बहुत ज्यादा जरूरी है, लेकिन ये सारी की सारी चीजें क्यों होती हैं यार? मान लीजिए आपके पास चार्जर नहीं है, आपको कहीं टाइम नहीं मिल रहा है, तो आप अपने फोन को पावर बैंक से चार्ज कर सकते हैं। पोर्टेबल होता है, आसानी से रखा जा सकता है। लेकिन क्या अपने फोन को बार बार पावर बैंक से चार्ज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूं, और एक बार आप अपने फोन में भी ये चीज चेक करिएगा। जब भी आप अपने फोन को पावर बैंक से चार्ज करते हैं, भले वो फोन जल्दी से चार्ज हो जाता है, लेकिन उतनी जल्दी से बैटरी ड्रेन भी होती है। मतलब जितनी जल्दी फोन चार्ज होता है उतनी जल्दी जो बैटरी है वो कम हो जाती है, और कहीं ना कहीं जो आपके फोन की बैटरी है उसका जो बैकअप है वो यार खराब हो सकता है। तो मेरे हिसाब से जब भी पावर बैंक की जरूरत पड़े तभी आप पावर बैंक यूज किया करिए, और यदि आपको जरूरत नहीं है, आपके आसपास कहीं कनेक्टर है, तो आराम से यार जो आपके पास चार्जर है उसी से चार्ज करिए। बहुत सारे लोग अपने फोन की जो बैटरी ना उसको 100% चार्ज करते हैं, कहते हैं यार बैटरी जो है ना वो 100% चार्ज करने के बाद बहुत अच्छा बैकअप दे देगी। तो कृपया करके अपने दिमाग से ये बात हटा दीजिए। हर एक जो बैटरी होती है ना, जो आपके फोन में लिथियम की बैटरी होती है, सबकी कोई ना कोई साइकिल होती है। साइकिल से क्या मतलब है? 100% चार्ज। तो कृपया करके आपको यदि फोन चार्ज करना है ना, तो मेरे हिसाब से आप 50% 60%, 70% बैटरी चार्ज करिए। फुल टू चार्ज करने की कोई भी जरूरत नहीं है। और जब भी आप चार्जर लगाते होंगे ना फोन में, तो आप ये भी नोट करिएगा, जब बैटरी फुल हो जाती है ना, आखिरी के जो 90 से लेकर 100 मिनट होते हैं ना, यहां पर टाइम ज्यादा लगता है, मतलब कहीं ना कहीं बैटरी में ज्यादा प्रेशर पड़ रहा है। तो कृपया करके मेरे हिसाब से यार जब भी आपको नीड हो, आपके पास टाइम हो, तो आप चार्ज में लगा दीजिए। और आज की डेट में यार फास्ट चार्जर आ चुके हैं, बहुत ही जल्दी आपके फोन को चार्ज कर देते हैं। और जिनके पास स्लो वाला चार्जर है तो आप एक चीज और नोट करिए, स्लो वाला चार्जर भले आपकी बैटरी को धीरे धीरे चार्ज करे, लेकिन जो बैटरी का बैकअप होता है ना, जो बैटरी की हेल्थ होती है, वो बहुत अच्छी होती है। अब आप लोग अपने फोन में कहीं ना कहीं वॉलपेपर बहुत अच्छे लगाते हैं, कुछ कलरफुल लगाते हैं, कुछ यार वो जो लाइव वॉलपेपर होते हैं वो लगाते हैं, लेकिन हर एक फोन में आज की डेट में यार आपको डार्क मोड मिलता है। क्यों मिलता है? इसका सबसे बड़ा जो रीजन है ना, वो है बैटरी को लेकर। डार्क मोड जब भी आप लगाएंगे ना, जो आपके फोन की बैटरी होगी ना, वो बहुत देर तक चलेगी। मतलब जो नॉर्मल वॉलपेपर होगा, जो नॉर्मल थीम होगा, उससे ज्यादा चलेगा डार्क वाली चीजें। और जिनके पास सुपर एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन है, एमोलेड डिस्प्ले वाला फोन है, वो जरूर जानते होंगे कि यार भले एमोलेड डिस्प्ले में बैटरी जाए ना जाए, लेकिन यहां पर जो कलर है ना, वो आपको बहुत अच्छे देखने को मिलते हैं। और जब भी आप डार्क वाली चीजें लगाते हैं ना, तो आपकी जो बैटरी है वो जल्दी से ड्रेन नहीं होती है। तो मेरे हिसाब से यदि आपको अच्छा लगे तो यार डार्क मोड पक्का लगाया करिए। इसीलिए गूगल बाबा ने भी आपको बहुत सारे फोनों में डार्क मोड दे दिया है। और जितने OS आते हैं ना, चाहे वो ऑक्सीजन OS हो, चाहे वीवो का हो, चाहे रियलमी का हो, चाहे वो xiaomi का हो, सब लोग डार्क मोड देते हैं। मतलब कंपनी भी चाहती है आपके फोन की जो बैटरी ना, वो ज्यादा देर तक चले। आज की डेट में यार आपको 15-16 हजार रुपए में हाई रिफ्रेश रेट वाले फोन मिल जाते हैं, 60 हर्ट्ज, 90 हर्ट्ज, 120 हर्ट्ज, 144 हर्ट्ज। अब यार हर्ट्ज की वजह से आपको मजा तो आता है फोन को चलाने में, लेकिन जो बैटरी है ना, वो बहुत जल्दी ड्रेन होती है। यदि आपको यूज नहीं है ना, तो मेरे हिसाब से 60 हर्ट्ज सबसे परफेक्ट रिफ्रेश रेट होता है, क्योंकि जब भी आप 90 हर्ट्ज में जाएंगे, 120 हर्ट्ज में जाएंगे, तो यार जो battery backup है ना, वो कम हो जाएगा। यदि आपको जरूरत नहीं है 90 हर्ट्ज की, तो कृपया करके यार 60 हर्ट्ज में बने रहें। 4G की सिम आज की डेट में सबके पास है, किसी के पास एयरटेल है, किसी के पास वोडाफोन है, किसी के पास आइडिया है, किसी के पास ये जो जियो है ये है। लेकिन जो आपका नेटवर्क होता है ना, यदि फुल नेटवर्क आता है तो यार जो battery backup है ना, वो ज़्यादा हो जाता है, मतलब थोड़ा सा बढ़ जाता है। और जब नेटवर्क फ्लक्चुएट होते हैं तो कहीं ना कहीं जो बैटरी है ना, उस पर असर पड़ता है, उस पर यार बार बार कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हो सकती है।
तो यार मेरे हिसाब से यदि आपके घर में नेटवर्क आ रहा हो तो बहुत अच्छी बात है, और यदि आपके घर में कहीं ना कहीं नेटवर्क फ्लक्चुएट हो रहा हो तो यार आप सिम चेंज कर सकते हैं। आज की डेट में यार पोर्ट करना बहुत बड़ी बात नहीं है। यदि आपके घर में वाईफाई का नेटवर्क है ना, तो कृपया करके आप वाईफाई नेटवर्क से ही इंटरनेट चलाया करिए, क्योंकि यार जो मोबाइल डेटा है ना उसमें बहुत जल्दी बैटरी ड्रेन होती है और जो वाईफाई है उसमें जल्दी से बैटरी ड्रेन नहीं होती है। तो यार मेरे हिसाब से वाईफाई है तो बड़ा अच्छा है। अब आपको हर एक फ़ोन में, मुझे लग रहा है यार, चाहे वो सस्ता फ़ोन हो, चाहे वो महंगा फ़ोन हो, चाहे 12, 13, 14 हज़ार वाले फ़ोन में आपको गेमिंग मोड देखने को मिलता है। और जब भी आप गेम खेलते ना, यदि आप हाई रिफ्रेश रेट में गेम खेलेंगे, अब आपको HD setting में मिल जाता है और भी ऊपर वाली सेटिंग में देखने को मिल जाता है। तो भैया जितनी सेटिंग आप बढ़ाएंगे आपको गेम खेलने में उतना मज़ा तो आएगा, लेकिन आपके फ़ोन की जो बैटरी है वो उतनी जल्दी से ड्रेन हो जाएगी और कहीं ना कहीं फ़ोन हीट भी होगा। और आपको अपने फ़ोन को हीट नहीं होने देना है। यदि आपको ज़रूरत नहीं है और आपका फ़ोन बिंदास काम कर रहा है तो यार नॉर्मल सेटिंग में खेलिए, और जब भी आप फ़ोन को चार्ज करिए तो कृपया करके बैक कवर जरूर हटा दीजिए। तो यार कपड़े उतार दीजिए तब चार्ज करिए, तो यार फोन की जो हीट होगी ना वो बाहर चली जाएगी, नहीं तो जो बैक कवर है ना उस पर हीट रहेगी। और मतलब ये मेरा सजेशन है, या मान लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा। Xiaomi और जितने पोको के यूजर है ना वो इस बात को पक्का जानते होंगे कि यार जब भी सॉफ्टवेयर अपडेट आता है ना और वो सॉफ्टवेयर अपडेट कर देते हैं तो कहीं ना कहीं अपडेट के बाद जो बैटरी बैकअप है उसमें प्रॉब्लम हो जाती है, जैसा अभी MIUI 12 के बाद हुआ है। पोको के फोन में बैटरी बैकअप बहुत कम हो चुका है। तो कृपया करके जब भी आपके फोन में कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट आए थोड़ा सा वेट करिए, कुछ वीडियो देख लीजिए, वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि यार हाँ इसका जो सॉफ्टवेयर है ये सही है, कहीं कोई बग्स तो नहीं है। जल्दी मत मचाइए, सॉफ्टवेयर अच्छा होगा तभी आप अपडेट करिए, और यदि अच्छा नहीं है तो यार बाद में अपडेट कर लीजिएगा। ना सॉफ्टवेयर कहीं भाग रहा है, ना आपका फोन कहीं भाग रहा है, और ना आज की डेट में इंटरनेट भाग रहा है। प्ले स्टोर में आपको बहुत सारी पावर सेविंग वाली एप्लीकेशन मिल जाएगी। आपको लगता है यार नहीं, ये आपके फोन की जो बैटरी है, ये आपके फोन का जो मैनेजमेंट है उसको सही कर देगा, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। तो कृपया करके जितनी भी पावर सेविंग एप्लीकेशन है उसको कभी भी इंस्टॉल मत करें, और कहीं ना कहीं आपका डेटा भी इधर का उधर हो सकता है। तो मेरा ये सबसे बड़ा वाला सजेशन है, थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज ना करें। और यदि आपके फोन में बहुत सारी एप्लीकेशन भरी हुई है तो यार तब भी आपकी जो बैटरी है वो जल्दी से ड्रेन होगी। तो कृपया करके जो एप्लीकेशन आप यूज नहीं करते तो यार पहले तो उसको अनइंस्टॉल कर दीजिए। और यार आज की डेट में इंस्टॉल करना बहुत बड़ी बात नहीं है, सबके पास इंटरनेट है। और यदि आपको एप्लीकेशन रखना है तो यार जिन एप्लीकेशन का आप यूज नहीं करते हैं तो उसको स्टॉप कर दीजिए, क्योंकि बैकग्राउंड में बहुत सारी एप्लीकेशन रन करती रहती है। आप जाइए चेक करिए कि यार हाँ बैकग्राउंड में ये एप्लीकेशन रन कर रही है, ये मेरे काम की है, कोई बात नहीं है। जो आपके काम की नहीं है उसको हटा दीजिए, क्योंकि यार बैकग्राउंड में एप्लीकेशन रन करेगी वो भी बैटरी लेगी, इंटरनेट भी लेगी, मतलब आपका डेटा भी जा रहा है, आपकी बैटरी भी जा रही है, बहुत सारी चीजें एक दूसरे से कनेक्ट होती है। लेकिन आपको एक बात नोट करना होगा, जब भी आप फोन बाय करें आप अपने फोन की सुरक्षा स्वयं करें, क्योंकि बाद में कुछ भी होता है सब में पैसा जाता है और कंपनी को यही चाहिए कि यार कैसे आपके पॉकेट से पैसा निकाला जाए। मेरा काम है आपको सजेस्ट करना। तो यार आज की डेट में मैंने आपको सजेस्ट कर दिया आप अपने बैटरी की सुरक्षा कैसे कर सकते हैं। और आपको ऐसे ही कमाल के वीडियो देखने हैं, ज्ञान की बातें सुननी है ना, तो यार आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि सब्सक्राइब करने के बाद बहुत सारी हम ज्ञान की बातें करेंगे। और जाते जाते यही कहूंगा कि यार खुश रहिए, बिंदास रहिए, अपने दिमाग को शांत रखिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।